हेलो स्टूडेंट, तो इस लेक्चर से पहले हम लोगों ने पढ़ा हुआ है सेट, और सेट के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो अगर हम कार्टेशियन प्रोडक्ट जानते हैं तो रिलेशन को समझने में ज़्यादा हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत ही ईजी है। तो रिलेशन क्या होता है, let A and B be two non empty set, A और बी नॉन एम्प्टी सेट है। Then every subset of A cross B defined a relation from A to B. तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सबसेट। तो रिलेशन क्या है, एक सबसेट, किसका, ए क्रॉस बी का। तो ये सबसेट है, इसका मतलब रिलेशन खुद एक सेट है, ओके। और उस रिलेशन जो सेट है उस सेट के अंदर एलिमेंट किस तरीके से हैं, and every relation from A to B is subset of A cross B, okay. तो हम लोग यहाँ पे ए क्रॉस बी देखते हैं, उससे रिलेशन किस तरीके से बना सकते हैं वो भी देख लेते हैं। तो एक एग्जांपल हम लोग यहाँ पे लेके देखते हैं, जैसे कि मान लो मैं तुम्हें बोलता हूँ A is equal to one two three, okay, and B एक सेट है, उसके अंदर एलिमेंट है फोर फाइव। तो अगर कोई तुम्हें बोले ए क्रॉस बी लिखो तो तुम आसानी से लिख सकते हो, जैसा कि मैंने लास्ट क्लास के सम-, मैं तुम्हें समझाया था। क्या होता है A cross B, every possible ordered pair from A to B. तो ये हो जाएगा वन फोर, ये एक ऑर्डर्ड पेयर है। नेक्स्ट ऑर्डर पेयर क्या हो जाएगा वन फाइव। इस तरीके से सिक्स ऑर्डर पेयर हम लोग लिख सकते हैं, two four and two five, and next element is three four and three five, okay. तो यहाँ पे काउंट अगर हम लोग करते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः हम लोगों को टोटल सिक्स एलिमेंट मिल रहे हैं ए क्रॉस बी के अंदर। अब जो रिलेशन है, रिलेशन, तो रिलेशन को अगर मैं बोलता हूँ कि आर नाम है उसका, क्योंकि ये एक सेट है और हम लोग उसको सेट को कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आर जो होता है वो किसका होता है, सबसेट ए क्रॉस बी का। अगर आर ए से बी डिफाइंड है तो if R is defined from set A to set B. अब देखो यहाँ पे ए क्रॉस बी जो है वो हम लोगों के पास एक सेट है, उसके मैं काफ़ी सारे सबसेट लिख सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो वो सब रिलेशन होंगे। जैसे कि सपोज करो मैं एक आर वन रिलेशन लिख रहा हूँ, तो मैं सिर्फ लिख सकता हूँ वन कॉमा फोर, तो ये एक सबसेट लिखा है हम लोगों ने सिंगल एलिमेंट वाला। इस तरीके से मैं क्या और लिख सकता हूँ, are to भी मैं लिख सकता हूँ, उसके अंदर मैं ले लूँगा वन फोर और वन फाइव, दो एलिमेंट मैंने ले लिए। इसी तरीके से हम और भी एग्जांपल यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैंने आर थ्री के अंदर एलिमेंट ले लिए वन फोर one five and two four. और एलिमेंट अगर हम लोग लेना चाहते हैं तो थ्री कॉमा फोर ले लेता हूँ मैं। तो ये जो मैं लिखते जा रहा हूँ यहाँ पे R one, R two, R three, ये सब रिलेशन है। क्यों? क्योंकि ये ए क्रॉस बी के क्या हैं, सबसेट। तो हम यहाँ पे रिलेशन की डेफिनेशन जानना चाहते थे, तो रिलेशन की डेफिनेशन बस इतनी सी होती है, अगर ए और बी दो नॉन एम्प्टी सेट है तो अगर हम ए क्रॉस बी का कोई भी सबसेट बनाएंगे तो उसको हम लोग बोलते हैं रिलेशन। ठीक है, अब देखो नॉर्मली सपोज करो मैंने कोई आर रिलेशन लिखा, उसके अंदर एलिमेंट है, ऊपर से हम लोग ले लेते हैं एलिमेंट कुछ भी वन कॉमा फोर, इसी तरीके से टू कॉमा फोर एंड एक एलिमेंट ले लेते हैं two five, two five, okay. तो यहाँ पे ऑर्डर्ड पेयर हम लोगों के पास कितने हैं, आर के अंदर कितने एलिमेंट हैं, तीन एलिमेंट है। तो हम इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, one is related to four, इसी तरीके से हम क्या बोलेंगे, two is related to four and two is also related to five. इसको रिप्रेजेंट करने का एक और तरीका है, one is related to four and यहाँ पे हम लोग इसको किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, two is related to four. और जो लास्ट एलिमेंट है इसको टू हम लिख सकते हैं, two is related to five, है ना। ये तो हो गया नॉर्मल रिलेशन का तरीका, और क्योंकि ये सबसेट है तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं, one comma four belongs to R, two comma four belongs to R. इसी तरीके से हम क्या लिख सकते हैं, two comma five belongs to R, क्योंकि ये आर के ही एलिमेंट है। अच्छा, और भी अगर हम लोग एग्जाम्पल समझना चाहते हैं रिलेशन के तो हम वो समझ सकते हैं रोस्टर और रोस्टर फॉर्म में भी हम देख सकते हैं और सेट बिल्डर फॉर्म में भी हम लोग देख सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल ए के अंदर एलिमेंट है वन फोर फाइव सिक्स और बी के अंदर एलिमेंट जो है वो इस तरीके से है कुछ two three seven nine. Clear. तो अगर ऐसे एलिमेंट दिए हैं, अब आर में एक रिलेशन बना, आर रिलेशन बनाना चाहता हूँ मैं ए से बी, तो उसको इस तरीके से लिखते हैं हम लोग, R is relation is defined from set A to set B. अब देखो हम लोग जो इसकी डेफिनेशन लिखना चाहते हैं, आर इस तरीके से डिफाइंड है ए कॉमा बी, ओके, या हम एक्स कॉमा वाई भी लिख सकते हैं उसको, where A belongs to A and B belongs to B. And A और बी किस तरीके से डिफाइंड है हम लोग वो भी देख सकते हैं, तो हम डिफाइन कर देते हैं A is greater than B, where A from A and B जो है वो कहाँ से आएगा, बी सेट से आएगा। तो अगर हम रिलेशन डिफाइन कर चुके हैं ए बी से बड़ा है, अब ये तो हो गया हमारा सेट बिल्डर फॉर्म। अब हम इसको रोस्टर फॉर्म में लिखना चाहते हैं, हम लोग ऑर्डर्ड पेयर बनाना चाहते हैं, तो हमें ए से एक एलिमेंट, जैसे मान लो मैंने वन उठाया, तो क्या वन किसी और से बड़ा है यहाँ पे? नहीं। तो अब हम फोर को ले लेते हैं, तो फोर क्योंकि टू से भी बड़ा है और फोर किससे भी बड़ा है, थ्री से भी। तो हम लोग ए ग्रेटर देन बी को फॉलो करते हुए हम लोग एलिमेंट लिख रहे हैं। और हम लोग क्या लिख सकते हैं, सिक्स टू, क्योंकि six is greater than two. इसी तरीके से हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स एंड थ्री। तो ये हम लोगों का एक रिलेशन हो गया और ये relation obviously A cross B का जो है वो क्या है, सबसेट, क्योंकि ए क्रॉस बी के अंदर टोटल कितने एलिमेंट आएंगे, ए के अंदर एलिमेंट है फोर, बी के अंदर भी फोर एलिमेंट है, तो ए क्रॉस बी के अंदर सिक्सटीन एलिमेंट आएंगे, उसका ही ये एक सबसेट है। ओके, अब हम लोग इसका एरो डायग्राम भी देख सकते हैं। क्या देख सकते हैं, एरो डायग्राम, एरो डायग्राम, या फिर इसको हम लोग मैपिंग भी बोलते हैं। ये हम फंक्शन में बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे वर्ड मैपिंग। तो मैपिंग किस तरीके से है और क्या हम लोग दिखाना चाहते हैं मैपिंग से, तो देखो सबसे पहले मैं दो सेट बना देता हूँ यहाँ पे, एक सेट ए और इसी तरीके से सेट क्या बना देते हैं हम लोग, बी बना देते हैं। तो ये हम लोगों को सर्कल बनाना था, सेट बी, क्लियर। तो सेट ए के दो अंदर एलिमेंट है वो हम लोगों ने क्या क्या कंसीडर किया था सेट ए के अंदर एलिमेंट, वो हम लोग देख लेते हैं। वन फोर फाइव सिक्स। इसी तरीके से हम लोगों ने जो बी के अंदर एलिमेंट है वो क्या थे, two three seven nine, two three seven nine. अब हमारा जो आर है वो आर किस तरीके से डिफाइंड है, R is equal to A comma B, जो ए जो है ग्रेटर देन क्या होना चाहिए, बी। इस तरीके से A great A belongs to A and B belongs to B. तो जो हम लोगों ने ऊपर जो एलिमेंट्स लिखे हुए हैं उसको हम लोग इस तरीके से क्या है उसको एरो डायग्राम की हेल्प से रिप्रेजेंट करते हैं। तो फोर कॉमा टू, तो फोर टू से रिलेटेड है। इसी तरीके से फोर किससे भी रिलेटेड है, फोर थ्री से भी रिलेटेड है। और हम लोग किस तरीके से यहाँ पे बता सकते हैं कि फाइव किससे रिलेटेड है, फाइव को भी हम लोगों को बताना होगा। तो क्या फाइव किसी से रिलेटेड था? यस, हम लोगों को लिखना चाहिए था यहाँ five is greater than two and three ना, तो यहाँ पे और क्या एलिमेंट आएंगे, फाइव और टू भी यहाँ पे लिखना चाहिए, वो मिस हो गया था हमसे। और फाइव कॉमा थ्री भी हम लोगों को यहाँ पे लिख देना चाहिए। बस वन का ही किसी के साथ रिलेशन नहीं है, फोर फाइव सिक्स का यहाँ पे रिलेशन है। तो फाइव का किससे रिलेशन है, टू से, क्योंकि फाइव टू से भी बड़ा है और थ्री से भी। इसी तरीके से सिक्स जो है सेम वो भी किससे, टू से और थ्री से बड़े हैं। तो ये हम लोगों की मैपिंग हो गई है। यहाँ पे ये रिलेशन का रिप्रेजेंटेशन है। ये एक तो हो गया तुम लोगों का, ये कौन सा फॉर्म, सेट बिल्डर फॉर्म, ये रोस्टर फॉर्म, और ये क्या हो गया, मैपिंग। तो इस तरीके से हम लोग रिलेशन को डिफाइन कर सकते हैं। चलो अब हम लोग बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ रिलेशन की। ओके, सपोज करो एक आर एक रिलेशन है जो दो नॉन एम्प्टी सेट ए से बी में डिफाइंड है।
If number of element in A है N and number of element in B available है हमारे पास एम। तो देखो रिलेशन की डेफिनेशन क्या है, हम लोग क्या जानते हैं डेफिनेशन रिलेशन की, R is subset of A cross B. तो ओके, तो अगर हम ए के अंदर एलिमेंट जानते हैं और बी के अंदर एलिमेंट जानते हैं तो obviously number of element in A cross B कितना रहेगा, एन इंटू एम। ओके, अब देखो ए क्रॉस बी के जो सबसेट होते हैं, क्या होते हैं, सबसेट, वही क्या होते हैं, रिलेशन होता है। तो जितने हम लोग सबसेट बना सकते हैं उतने ही हम लोग रिलेशन बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात, क्या लिख सकते हैं हम लोग, number of all subset of A cross B is equal to total number of possible relation from A to B. तो देखो यहाँ पे एन एम एलिमेंट है किसके अंदर, ए क्रॉस बी के अंदर। तो किसी भी सेट के अंदर अगर एन एम, अगर एन एम रिलेशन एलिमेंट्स हैं तो उसके टोटल सबसेट कितने बन सकते हैं, two raise to M N. तो हम लोग टोटल नंबर ऑफ रिलेशन बना सकते हैं two raise to M N. तो इस बात को वापस से हम लोग समझते हैं हम लोग। तो देखो हम लोगों ने यहाँ पे क्या डिस्कशन किया, नंबर ऑफ रिलेशन। अगर ए सेट के अंदर एन और बी सेट के अंदर एम एलिमेंट है तो ए क्रॉस बी के अंदर ऑब्वियसली दोनों का मल्टीप्लिकेशन एन इंटू एम होगा। ओके, अब हम लोग ये जानना चाहते हैं कि टोटल कितने रिलेशन होंगे। तो रिलेशन की डेफिनेशन क्या है, ए क्रॉस बी का हर सबसेट कहलाएगा रिलेशन। तो ए क्रॉस बी के अंदर कितने जो है सबसेट होंगे, तो सबसेट का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है। अगर किसी सेट के अंदर एन एलिमेंट है तो टू रेस टू एन उसके सबसेट होते हैं। यहाँ पर ए क्रॉस बी एक सेट है, उसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, एन एम, तो उसके सबसेट कितने बनेंगे, two raise to M N. तो जितने सबसेट बनेंगे उतने ही टोटल नंबर ऑफ क्या बन जाएंगे, रिलेशन बन जाएंगे। ओके, अब हम लोग बात करते हैं domain and range of relation की। तो देखो डोमेन क्या होती है, डोमेन से पहले हम लोग फंक्शन और रिलेशन को एक बार डिफाइन कर लेते हैं। सपोज करते हैं हम लोग let A and B two non empty सेट्स। अब एक आर रिलेशन डिफाइंड है ए से बी, ए से बी आर एक रिलेशन डिफाइंड है। अब हम लोग रिलेशन डिफाइंड कर देंगे तो डोमेन और रेंज वहाँ पे क्या रहेगा, तो डोमेन होता है domain of R is equal to, ये भी एक सेट है तो ये एलिमेंट होता है ए। अब ए कौन सा होता है, where A comma B belongs to R. तो आर के अंदर जो ऑर्डर्ड पेयर लिखा है, ऑर्डर्ड पेयर का फर्स्ट वाले एलिमेंट को सभी को कलेक्ट कर लेंगे हम तो हमें डोमेन मिल जाएगा। इसी तरीके से रेंज जो है वो ऑर्डर्ड पेयर का सेकंड एलिमेंट होता है। तो रेंज क्या होता है, B, where A comma B belongs to R, या फिर हम लोग यहाँ पे फॉर एवरी वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, B for every A comma B belongs to R. तो देखो बहुत ही अच्छे एक सिंपल से एग्जांपल से हम लोग इसको क्लियर कर सकते हैं। देखो कैसे, सपोज करो ए एक सेट है जिसके अंदर एलिमेंट है one two three four and seven. इसी तरीके से बी एक सेट है जिसके अंदर एलिमेंट है, कुछ भी एलिमेंट ले लेते हैं हम, फाइव सिक्स एंड एट, ये हम लोगों ने एलिमेंट यहाँ पे रखा है। ओके, अब हम क्या करना चाहते हैं, एक रिलेशन बनाना चाहते हैं हम लोग। मान लो मैंने एक रिलेशन बनाया R is equal to A comma B. अब ए और बी में हम बहुत सारे तरीके से रिलेशन जो है वो बना सकते हैं। हम एक, एक काम करते हैं, हम लिख देते हैं B is equal to two A, मतलब बी ए का क्या है, डबल। अब वही बात, ए कहाँ से आया, ए से, पहले वाले सेट से, बी कहाँ से है, बी सेट से। तो अगर हम लोग इसको ऑर्डर्ड पेयर की फॉर्म में लिखेंगे तो आर इज इक्वल टू हम लोगों को कुछ इस तरीके से मिलेगा। क्या, B is equal to two है, तो यहाँ का वो एलिमेंट जो पहले वाले से क्या है, डबल, तो हम लोग उसको ऐसे लिख सकते हैं थ्री एंड सिक्स यूज़ कर सकते हैं हम लोग, थ्री एंड सिक्स यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं, और एक और एल आ जाएगा हमारा फोर कॉमा एट। ओके, तो ये जो है ए, देखो ए इज इक्वल टू अगर तुम थ्री लेते हो और B is equal to six लेते हो तो क्या B is equal to two A वाली इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है? बिल्कुल हो रही है, इसलिए हम लोगों ने थ्री कॉमा सिक्स लिया है। अब देखो यहाँ पे जो ये एलिमेंट है ना, इससे हम लोग डोमेन लिखना चाहते हैं। तो डोमेन सिर्फ फर्स्ट कंपोनेंट होता है ऑर्डर्ड पेयर का। तो ऑर्डर्ड पेयर का फर्स्ट कंपोनेंट क्या क्या हमें दिखाई दे रहा है, थ्री एंड फोर। इसी तरीके से हम लोग रेंज भी लिख सकते हैं, तो रेंज हमारा क्या हो जाएगा, सिक्स कॉमा एट। तो डोमेन एंड रेंज जो है सेट है, बट इसके अंदर सिंगल सिंगल एलिमेंट है। तो किसी भी रिलेशन के अंदर पहले वाले एलिमेंट को अगर हम ले लेते हैं तो हमें डोमेन मिल जाएगा, और सेकंड वाला एलिमेंट ऑर्डर्ड पेयर के हम सभी कलेक्ट कर लेंगे तो उसको हम लोग बोलेंगे रेंज। अब देखो एक बात यहाँ पे क्लियर है कि जो डोमेन है वो एक बात यहाँ पे क्या क्लियर है, हम लोग देख लेते हैं। कोई रिलेशन है जो ए से बी डिफाइंड है, तो ऑब्वियसली डोमेन जो रहेगी हम लोगों की, डोमेन और आर, वो किसका सबसेट रहेगा, ए से, क्योंकि जो फर्स्ट एलिमेंट होते हैं वो ए से आते हैं। और इसी तरीके से जो रेंज है आर की, है ना, हम लिख सकते हैं range of R is subset of B. Okay, तो ये हो गया हमारा नंबर ऑफ सबसेट के बारे में डिस्कशन। अब देखो ये भी बहुत अच्छी बात है, हम एक ही सेट पे रिलेशन डिफाइन करना चाहते हैं। Let A be non void set, then a relation from A to itself a subset of A cross A. तो अगर ए क्रॉस ए हम लोगों ने नहीं देखा है तो अभी हम लोग देख लेते हैं। सपोज करो A is equal to one comma two है, क्लियर। तो ए क्रॉस ए क्या होगा, उसके लिए हम लोगों को ए एक बार और लिख देना है वन कॉमा टू। तो ए क्रॉस ए के अंदर हम लोग एलिमेंट क्या लेंगे, वन को वन टू के साथ कर देंगे एक बार, तो वन वन आ जाएगा और वन टू। इसी तरीके से जो सेकंड एलिमेंट है उसको भी हम लोग वन टू के साथ कर देंगे तो टू वन और हमें क्या मिल जाएगा, टू टू। इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग भी हम समझ सकते हैं वेन डायग्राम से या एरो डायग्राम से। सपोज करो यहाँ पे वन और टू है, इस तरफ भी क्या है वन और टू, तो हम लोगों को एवरी पॉसिबल ऑर्डर्ड पेयर बनाना है ए क्रॉस ए के अंदर, तो वन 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 टू है ना। इसी तरीके से हम टू से भी बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, two one and two two. Okay, तो ये सब क्या हो गया, ए क्रॉस ए। अब हम एक रिलेशन बनाना चाहते हैं जो सबसेट होगा ए क्रॉस ए का, तो बहुत सारे रिलेशन हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे कि सपोज करो मैंने वन कॉमा वन और टू कॉमा टू लिख दिया, तो ये एक रिलेशन बन गया। बट हम इसको बोलेंगे कैसे, a relation R is defined on A, defined on A. हम ऐसा नहीं बोलेंगे a relation R is defined from A to B, क्योंकि यहाँ पे दूसरा सेट तो कोई है ही नहीं, सिर्फ एक ही सेट है। तो एक ही सेट होने के केस में रिलेशन जो है वो किसका सबसेट रहेगा, ए क्रॉस ए का। और ए क्रॉस ए हम हमेशा कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी नंबर ऑफ एलिमेंट हम लोग काउंट कर सकते हैं। कैसे, सपोज करो ए के अंदर एन एलिमेंट है, तो ए के अंदर अगर एन एलिमेंट है तो ए क्रॉस ए के अंदर कितना होगा, एन इंटू एन मतलब एन स्क्वायर। तो टोटल नंबर ऑफ सबसेट बनेंगे two raise to n square. इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ रिलेशन भी कितना हो जाएगा, two raise to n square. चलो एग्जाम्पल करते हैं हम लोग। ए के अंदर वन टू थ्री तीन एलिमेंट है। The total number of distinct relation that can be defined over A. तो देखो अभी जो मैं बात कर रहा था ये वही है। तो ए क्रॉस ए के अंदर हम नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट करना चाहते हैं, वो कितने होंगे, तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होंगे, जितने ए के अंदर होंगे into number of element in A होगा। क्लियर। तो इससे हम लोगों को क्या मिल जाएगा, थ्री एलिमेंट है, थ्री इंटू थ्री, तो ये हो गया हमारा नाइन। तो ये नाइन जो है ना, ये किसके अंदर एलिमेंट है, ए क्रॉस ए के अंदर। मतलब ए क्रॉस ए जब हम लोग लिखेंगे ऑर्डर्ड पेयर की फॉर्म में, तो हम लोगों को यहाँ पे इस तरीके से कितने ऑर्डर्ड पेयर मिलेंगे, टोटल नाइन ऑर्डर्ड पेयर हम लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। अब हम इसका सबसेट बनाना चाहते हैं, किसी सेट के अंदर नाइन एलिमेंट है तो उसके सबसेट जितने होंगे उतने ही क्या होंगे, रिलेशन बनेंगे। सबसेट नंबर ऑफ लिख देते हैं, number of subset is equal to number of relation, तो वो कितना हो जाएगा तुम्हारा टू रेस टू नाइन, जो ऑप्शन नंबर ए के अंदर अवेलेबल है। क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग ट्राई करते हैं। Let x is equal to one two three four five. तो देखो इसको डायग्राम से भी तुम लोग समझ सकते हो, ताकि डायग्राम की भी जो अंडरस्टैंडिंग है वो क्लियर हो जाएगी। One two three four five है हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में, और राइट हैंड साइड के अंदर हमारे पास क्या अवेलेबल है, one three five seven nine. One two three four and five. Right hand side में हम लोगों के पास अवेलेबल है वन थ्री सेवन फाइव भी है, five and nine. One two three four five, five element है, बिल्कुल दोनों के अंदर फाइव एलिमेंट है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। Which of the following is our relation from X to Y. तो देखो ये बोलना चाहता है कि एक्स से वाई में कौन से रिलेशन हैं। तो सिंपल सी बात है, आर के अंदर जो भी ऑर्डर्ड पेयर होना चाहिए ए कोमा बी, तो उसके लिए कंपलसरी बात, ए कहाँ से होना चाहिए, एक्स से, और बी कहाँ से होना चाहिए, वाई से। तो कौन कौन से रिलेशन है हमें बता देना है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पहले वाले रिलेशन के अंदर R is equal to X comma Y, Y is equal to two plus X. तो यहाँ पे एक्स हम लोगों को एक्स से लेना है और वाई जो है वाई से लेना है, तो ये बिल्कुल रिलेशन है टू प्लस एक्स करके वाई तक पहुँच जाए। तो देखें वन के अंदर टू ऐड करो तो क्या हो जाएगा थ्री। तो आर वन अगर तुम लिखना चाहते हो ना तो लिख सकते हो आर वन। आर वन के अंदर क्या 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 एलिमेंट आ जाएंगे, तो सपोज करो तुमने एक्स की जो वैल्यू है वो वन ली, तो वाई is equal to तुम्हें कितने मिलेगा, one plus two is equal to three, तो वन कॉमा थ्री तुम लोग लिख सकते हो। इसी तरीके से टू कॉमा फोर लिख सकते हैं, पर फोर है नहीं उधर राइट हैंड साइड में। वन किससे रिलेटेड हो गया, थ्री से। ओके, अब हम लोग देख सकते हैं थ्री भी रिलेटेड हो सकता है फाइव से, तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा थ्री कॉमा फाइव। और नेक्स्ट हम लोग लिख सकते हैं four plus two is equal to six, six available नहीं है वाई के अंदर, फाइव प्लस सेवन, तो फाइव एंड सेवन भी हम लोग लिख सकते हैं, है ना। तो ये बिल्कुल सेट है, बिल्कुल फर्स्ट वाला सेट है, मतलब रिलेशन है। और सेकंड वाले के अंदर हम लोगों को बस इतना चेक करना है कि फर्स्ट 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 एलिमेंट सबसे एक्स से आ रहा है क्या। तो देखो यहाँ पे क्या है, one two three four five, one two one two three four five, yes ये भी जो है रिलेशन है, बिल्कुल है। आर थ्री के अंदर हम लोग चेक करेंगे। अच्छा एक और बात, जो सेकंड एलिमेंट है वो वाई से होना चाहिए, वो भी देख लो। तो वन और क्या हो गया यहाँ पे थ्री फाइव, तो क्या यहाँ पे वन थ्री फाइव है, यस हम लोग बोल सकते हैं ये भी रिलेशन है। अच्छा चलो आर थ्री के अंदर देख लेते हैं। पहले पहले एलिमेंट डोमेन वाले एलिमेंट देखो क्या है, वन three five, one three five available है, यस। इसी तरीके से राइट हैंड साइड मतलब रेंज जहाँ से आता है वो चेक कर लो, one three five seven, one three five seven, yes. तो सी भी हम लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, वो एक रिलेशन पॉसिबल यहाँ पर हो सकता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं ऑप्शन नंबर डी की। तो डी के अंदर पहले पहले एलिमेंट सब काउंट कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या है। One two seven, one two seven, अरे यहाँ तो सेवन है ही नहीं, है ना। तो आर फोर के अंदर एक प्रॉब्लम है हम लोगों को, किसके अंदर, आर फोर के अंदर। तो आर फोर के अंदर क्या एक एक्स्ट्रा आ गया, सेवन कॉमा नाइन जो है वो आर फोर के अंदर है, बट ये नाइन तो है पर ये सेवन नहीं है ना। तो सेवन क्या नहीं है, डज नॉट बिलोंग्स टू पहला वाला सेट जिसका नाम है एक्स। तो हम लोग बोलेंगे कि ये जो रिलेशन है ये रिलेशन नहीं है, एक्स से वाई डिफाइंड हम इसको नहीं कर सकते हैं। क्लियर। तो ये हम लोगों का रिलेशन का इंट्रोडक्शन था। अब देखो तुम में से बहुत से बच्चे ऐसा हैं जो कहीं टेक्स्ट बुक में रिलेशन और रिलेशन के टाइप्स देख सकते हो। तो रिलेशन के जो टाइप्स हैं ना, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, ये सब टाइप्स तुम लोगों को किसी आर डी शर्मा या किसी भी बुक के अंदर तुम लोग देखोगे तो वहाँ तुम्हें दिखाई देगा। तो उसको देख के टेंशन नहीं लेना है, वो ट्वेल्थ में हम लोग पढ़ेंगे उसको। अभी बस हमें इतना सा अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि रिलेशन की डेफिनेशन क्या होती है, ताकि हम लोग फंक्शन की डेफिनेशन आसानी से समझ जाएँ, है ना। तो सब बातें लिंक है। जैसा हम लोगों ने सेट पढ़ा, सबसेट पढ़ा, सेट सबसेट पढ़ने के बाद ही हम लोग रिलेशन समझ पाएँ। उसी तरीके से आप लोग फंक्शन को समझने के लिए रिलेशन पढ़ना हम लोगों का डेफिनेशन ज़रूरी था, इसलिए हम लोगों ने रिलेशन पढ़ा है। रिलेशन के जो टाइप्स हैं वो ट्वेल्थ क्लास के अंदर आएगा। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर से फंक्शन की डेफिनेशन स्टार्ट कर सकते हैं।